500 टेलीविज़न वॉचर्स पे, ऐसे लोग जो टीवी देखते थे, 500 लोग पकड़ लिए। इसमें से दो सौ, two hundred eighty five football देखते हैं, फुटबॉल का गेम देखते हैं। 195 हॉकी देखते हैं, 115 बास्केटबॉल देखते हैं, 45 फुटबॉल और बास्केटबॉल देखते हैं। हाँ, ये भी देखेंगे और ये भी देखेंगे। 45 ऐसे लोग हैं जो दोनों गेम देखते हैं। फिर 70 लोग ऐसे हैं जो हॉकी भी देख रहे हैं और फुटबॉल भी देख रहे हैं। अरे एक ही सवाल चल रहा है अभी तो। 50 लोग ऐसे हैं जो हॉकी भी देख रहे हैं और बास्केटबॉल भी देख रहे हैं। बचा है ना? 50 लोग ऐसे हैं do not watch any of three games, do not watch. अरे कॉमन रहता है ना, तो 50 जैसे उसमें कैसा 1150 आ रहा था, कॉमन रहता है ना बीच का, तो वो अपने माइनस करना इसके लिए 500 से तो ऊपर जाएगा ना। Do not watch any of three games, एक भी गेम नहीं देखते, कुछ और ही देखते होंगे, सीरियल वगैरह देख लिया या कुछ भी। How many watch all the three games, question क्या है, तीनों गेम्स देखने वाले लोग बताओ। How many watch exactly one of the three games, सिर्फ एक गेम देखते हो। ये जो मैंने बात करी ना इस कि 285 फुटबॉल देख रहे हैं, उसमें से ये भी इंक्लूडेड होंगे ना इसमें, जो फुटबॉल और बास्केटबॉल देख रहा है वो फुटबॉल तो देख ही रहा है, यानी कि इनकी कुछ गिनती यहाँ पर ऑलरेडी है। लेकिन हमको क्या चाहिए, सिर्फ एक गेम देखते हो ऐसे लोग कितने। अच्छा उसमें भी कैसा कि सिर्फ फुटबॉल देखने वाले, सिर्फ हॉकी देखने वाले, सिर्फ बास्केटबॉल देखने वाले, और ये बता रहा है कि तीनों गेम्स कौन देखता है, मतलब फुटबॉल भी देख रहा हो, हॉकी भी देखता हो और बास्केटबॉल भी देखता हो। अच्छा ये, ये, ये उसी टाइप का क्वेश्चन है, बट लेवल ऑफ कॉम्प्लेक्सिटी इसमें बढ़ा दी। ये क्या है, इशिका कर सकती, से गिनती विनती करके। लेकिन ये वाला जो क्वेश्चन है वो भी किया जा सकता है गिनती करके, लेकिन जो लेवल ऑफ थिंकिंग है वो एनहेंस हो जाता है। तो हम लोग क्या करेंगे, डायरेक्ट ऐसे सॉल्व करने मत बैठो, एक थियरी डेवलप करो, कुछ फॉर्मूला लर्न करो, उसके बेसिस पर ये क्वेश्चन सॉल्व होंगे, है ना। चलो, कार्डिनल नंबर क्या होता है? तो सेट में जितने एलिमेंट प्रेजेंट होते हैं, सेट में जितने एलिमेंट प्रेजेंट है वो नंबर उस सेट का कार्डिनल नंबर कहलाएगा। जैसे किसी सेट में पाँच एलिमेंट है तो उस सेट का कार्डिनल नंबर फाइव है, इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। कोई बड़ी बात? And U be the finite universal set, then अब यहाँ से बारिश होगी फॉर्मूलाज की। पहला formula, number of complement of A, मतलब A number of elements present in complement of A. Second, number of elements present in A union B. Number of elements present in A union B again. Number of elements that are present in A but not present in B. Okay. Number of elements which are not present in A and not present in B. <clears throat> Number of elements which is either not from A or not from B. <clears throat> Number of elements present in subtraction of A and B. क्या? Number of elements that are present in intersection of two sets A and B.
तीनों सेट्स में मौजूद हो। तीनों में मतलब आइदर ऑफ थ्री, तीनों में से किसी में भी मौजूद हो ऐसे सेट्स। तीनों में से कोई भी गेम देखता हो, तीनों में से कोई एक गेम देखता हो, वो ये चीज़ चलेगी। जैसे कि मैंने कहा आपको कि जे डबल ई में फॉर्मूलाज इतने होंगे इतने होंगे कि क्या क्या याद रखोगे। तो फॉर्मूला जितने याद होते हैं उतनी अच्छी बात है, करने चाहिए, क्योंकि वो आपका टाइम बचाएँगे। लेकिन बाई चांस कोई फार्मूला नहीं याद आ रहा तो आप इस चीज़ में लॉजिक लगा सकते हो। <clears throat> इसके लिए आपको वेन डायग्राम की मदद लेनी। पेज नंबर पाँच। हम्म हम्म सेट ए कोई फाइनाइट सेट है। फाइनाइट सेट है मतलब उसमें एलिमेंट्स लिमिटेड है और उसमें जितने भी अलग अलग एलिमेंट्स है उतने काउंट करने हैं। कभी कभी नहीं, कुछ लोग ऐसे सेट लिख देते, लिखने का तरीका तो वो सही नहीं है, बट मान लो ऐसा लिखा हो तो ऐसा इसमें तीन एलिमेंट्स नहीं गिनने हैं, इसका कार्डिनल नंबर टू होगा क्योंकि दो ही अलग अलग एलिमेंट्स मौजूद है। So the number of distinct elements in a finite set A is called the cardinal number of the set A and it is denoted by N, N A. अब हमने कोई तीन सेट लिए, फाइनाइट सेट्स है, इसमें कोई नंबर, इसमें जो जितने नंबर मौजूद होंगे elements, the elements which are present in A is N A, जो बी में है वो एन बी और जो सी में प्रेजेंट है वो एन सी। तो ये अपने को माइंड में रखना है। तो A B C finite sets है और यूनिवर्सल सेट है यू। कहने का मतलब, हाँ सब बोल सकते हो। सेट ए बी सी और <clears throat> ये उसका यूनिवर्सल सेट। ओके, यही यही वेन डायग्राम अपने हर एक में यूज़ करने वाले हैं। तो चलो यहाँ पर अब सिर्फ एक ही सेट है तो एक वेन डायग्राम आ जाएगा सेट ए के लिए और उसका यूनिवर्सल सेट तो जो ए में मौजूद नहीं होंगे वो कहाँ होंगे? <clears throat> बाहर। तो मुझे नंबर ऑफ एलिमेंट्स जानने हो कि ए कंपोनेंट ए कॉम्प्लीमेंट में कितने नंबर्स है। वेरी गुड, क्या किया? You minus ए। तो number of element present in U minus number of element present in A. एक फॉर्मूला बन गया, याद भी हो गया। <clears throat> अब ए यूनियन बी का देखो, ए यूनियन बी, ओके, आपके पास गिवन क्या है? <clears throat> अपने पास ये गिवन है, हमारे पास एन ए है, एन सी है, एन बी है और एन यू है। शुरुआत यहीं से करने की और ज़रूरत पड़े तो कुछ और इंक्लूड करने का। तो मुझे चाहिए ए और U, sorry A union B चाहिए। मुझे सेट ए में भी एलिमेंट्स चाहिए सारे और सेट बी में भी चाहिए। क्या करूँगा बोलो? N A plus N B minus N U. वो क्यों? आपने ए और बी को ऐड किया, सुनो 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 सुनो, आपने ए को ऐड किया तो ये वाला सर्कल मिल गया। अब बी को भी ऐड करोगे तो देखो ये सर्कल भी मिलेगा। हाँ, ये, ये आपने क्या किया, दो बार काउंट कर लिया, minus N A intersection B. अब यहाँ पे दो फॉर्मूला बन गया, एक एन इंटरसेक्शन बी का फॉर्मूला भी बन गया यहाँ पे। कभी-कभी ऐसा होता है कि ये तीन चीज़ें दी होती है और ये ढूंढनी होती है। जैसे हिंदी बोलने वाले साढ़े सात सौ लोग हैं, बंगाली बोलने वाले चार सौ लोग हैं, और नंबर ऑफ टोटल लैंग्वेज मतलब हिंदी या बंगाली बोल पाते हो ऐसे टोटल लोग कितने थे? हज़ार थे कि नहीं? तो इशिका ने बहुत तुरंत फाइंड कर दिया था कि भाई दोनों लैंग्वेज बोल पाए ऐसे लोग डेढ़ सौ है। वो इस यहाँ से ये फॉर्मूला उसने यूज़ किया। क्या किया उसने, यहाँ पे हज़ार रखा, ठीक है, यहाँ पे उसने रखा साढ़े सात सौ, यहाँ पे रख दिया चार सौ, और माइनस जो दोनों लैंग्वेज बोलते हो फिर इसको सब्जेक्ट बनाया, इसको सब्जेक्ट बना दिया तो मिला ये, देखो है ना। तो ये फॉर्मूला का यूज़ तब होता है, ऐसा प्रॉब्लम दिया उन तब अपने ये फॉर्मूला यूज़ करेंगे। ओके, तो आपको पता चला ये माइनस क्यों किया, क्योंकि जब आप ए और बी जोड़ते हो तो इंटरसेक्शन अपने दो बार काउंट कर लेते हैं। ए में तो अपने काउंट एक बार किया ही था, जब बी बोला तो दोबारा वो काउंट होता है, तो एक बार अपने माइनस कर देंगे तो एग्जैक्टली ये चीज़ मिल जाएगी। ज़्यादा आ गया। तीसरा N intersection U, A union B. तो इस बार कैसा है कि हर बार ऐसा नहीं होता कि इंटरसेक्शन हो ही, दो सेट दूर दूर भी हो सकते हैं। तो उस केस में क्या करना है, आपको simply N A plus N B कर देना है, क्योंकि इस केस में क्या होगा कि N intersection A intersection B का जो नंबर आएगा वो ज़ीरो आएगा, तो वो जो लास्ट में लिखने का महत्व नहीं है। तो ऐसे सेट्स को क्या बोलते हैं, where A and B are disjoint, disjoint sets. हाँ, उनका इंटरसेक्शन ज़ीरो है। अब हमने कहा कि ए में हो और बी में ना हो, इसको समझो। ए में हो लेकिन बी में ना हो, तो ये बी की बाउंड्री क्रॉस करने की नहीं, तो हो जाएगा ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट। यही हुआ ना कि कुछ और हुआ? ए में होना चाहिए, ए में ही रहना है आपको, ए की बाउंड्री के अंदर अंदर रहना है, ए की बाउंड्री के अंदर अंदर रहना है, प्लस बी की बाउंड्री को क्रॉस नहीं करना। तो यही हुआ ना, ये हुआ कि नहीं? पहले हाँ या ना बोलो। अब आपके पास, अच्छा ये मुझे सीधे से मुझे पता लग रहा है कि ये क्या है, ए माइनस बी का ही है। कल सीखा था ए माइनस बी क्या होता है, ये जो अंदर लिखा है ये बिल्कुल ए माइनस बी है। लेकिन मैंने आपको कहा क्या कि शुरुआत कहाँ से करनी है, अपने पास चीज़ें क्या है, एन ए है, एन बी है और एन यू है, तो वहाँ से ढूंढना है।
तो इसको फाइंड करो, बहुत सिंपल है। देखो number of elements which are present in A minus कर दो ये। हाँ। बस फॉर्मूला हो गया ये। लॉजिक्स, पूरा चैप्टर लॉजिक्स पे बेस्ड है। फॉर्मूला है कई सारे, लेकिन सारे लॉजिक से चलते हैं। तो आपको कभी ऐसा कुछ फाइंड करने का आए कि भाई फुटबॉल देखते हो पर बास्केटबॉल नहीं देखते हो, तो ऐसा कुछ फॉर्मूला लगेगा। वो वो फॉर्मूला आया था ना अपना, हिंदी बोलते हो पर बंगाली नहीं बोलते हो, तो वो कैसे डेढ़ सौ आया, वो चलो वेरीफाई कर लो। हिंदी बोलते हो पर बंगाली नहीं बोलते हो इक्वल्स टू हिंदी बोलते हो माइनस दोनों लैंग्वेज बोलते हो। नहीं, हिंदी बोलने वाले थे साढ़े सात सौ, दोनों लैंग्वेज दोनों लैंग्वेज बोलने वाले, मतलब कोई एक बंदा है दोनों लैंग्वेज जानता है, डेढ़ सौ था, तो आया देख छः सौ। ये इशिका कैसे यूज़ कर रही थी तू फॉर्मूला सारे, बराबर। फिर देखो, ना हिंदी बोलता हो और ना बंगाली बोलता हो, उस केस में फाइव आएगा, बट यहाँ पे अपने पास यू है ना। हाँ नहीं नहीं, यहाँ पे दो ही है, लेकिन सी आएगा वो आगे कुछ, ये इधर आएगा बराबर, लेकिन अभी यू तो है ना, यूनिवर्सल सेट है। हाँ हाँ देखना बच्चों बहुत अच्छा है ये, मज़ेदार। देखो ए में भी नहीं होना चाहिए और बी में भी नहीं होना चाहिए, तो भाई ऐसा तो कहाँ मिलेगा बाहर। ए, वो जो तुम प्लस बोल रहे हो उसको यूनियन या इंटरसेक्शन करके बोलो तो पता चले। एन यू माइनस, हाँ N A union B, A not अलग से बनाया था हमने, बी नॉट अलग से बनाया था। फिर वो वाला एरिया इसमें रखा है जो ए में भी नहीं है एंड बी में भी नहीं है। ये वो एरिया है जो ए में भी नहीं है और बी में भी नहीं है, सीधी तो बात दिख रही है। तो फिर इसको कैसे लिख सकते हैं, तो पूरा एरिया कंक्लूड कर लो, N U minus N A union B.
यहाँ देखो, यहाँ पे खाली आपको इतना एरिया अलग करना है, पूरा एरिया चाहिए। तो N U minus N A intersection B बोलो। ये थोड़ा वेन डायग्राम अच्छे से बनाना हो हर एक फार्मूला का। ए माइनस बी का हम ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हैं आगे। देखो, किया था यहाँ पे। ये। एन ए माइनस बी मतलब सिर्फ़ इतना, यानी ए में से आपको ए इंटरसेक्शन बी हटा देना है, बराबर? तो आपको ए में से इंटरसेक्शन माइनस कर देना है। और इसी तरह अगर कोई पूछे कि भाई बी माइनस ए कितना? N B minus N A intersection B वो भी यही रहेगा। ए इंटरसेक्शन बी ये वाले फॉर्मूला में इसको सब्जेक्ट बना दो। N A intersection B equals to N A plus N B इसको वहाँ ले गया प्लस हो गया, अभी इसको यहाँ ले आओ। Minus N A union B बोलो कोई प्रॉब्लम? तो इसका वेन डायग्राम नहीं बना रहा, ठीक है? ये दोनों इंटरचेंजेबल है, ऐसा याद रखने का। इसकी जगह ये आ जाता है, इसकी जगह ये आ जाता है, ये दोनों वहीं रहते हैं। हम्म ये वाला देखो। मज़ा तो इधर आएगा, देखो, बहुत इसका तो बड़ा वाला वेन डायग्राम बनाना होगा। अब आपको इसमें पेंसिल ले लेने की और रबर ले लेने की। फिर क्या करना है बताता हूँ।
सेट ए, सेट बी और सेट सी। आपको A union B union C चाहिए, मतलब सर्कल्स के अंदर अंदर जो एरिया है ना वो चाहिए, है ना। तो क्या करोगे, सबसे पहले सर्कल ए को हाईलाइट करोगे, तो इसके लिए पेंसिल की मदद से उसको हाईलाइट कर देना है। ये सर्कल्स के अंदर अंदर जो भी एरिया हो ना वो चाहिए। तो हमने एन ए लिया, मतलब अपने ए की बाउंड्री पूरी कवर कर ली। लेकिन जब आप ए की बाउंड्री कवर करते हो तो ऑलरेडी देखो इसमें क्या आ जाता है, ए इंटरसेक्शन बी आ रहा है कि नहीं आ रहा, और ए इंटरसेक्शन सी भी आ रहा है, तो वो अपने को बाद में माइनस करना पड़ेगा। अच्छा, अब मैं जा रहा हूँ बी की बाउंड्री कवर करने, बराबर। तो मुझे बी की पूरी बाउंड्री कवर करनी है, उससे पहले मेरे को ये माइनस करना, कर देना चाहिए। तो इसके लिए वो मैंने पहले से लिख दिया है कि क्या क्या माइनस करूँगा, ए इंटरसेक्शन बी और ए इंटरसेक्शन सी। वो माइनस मिटाओ, मतलब मेरे को बी की पूरी बाउंड्री कवर करनी है ना, क्योंकि मैं एन बी लिख सकता हूँ। तो इसके लिए एक बार उसको मिटाया, मिटाया मतलब माइनस लिखा। अब फिर से इसको कवर किया, लेकिन जब इसको कवर किया तो मैंने देखा कि अब सी कवर करना बाकी है, बराबर। तो एक्स्ट्रा में क्या आएगा, ये वाला एक्स्ट्रा आ रहा है। कौन ये, ये कौन बोलो, अरे ये, ये बी इंटरसेक्शन सी है। तो अब मेरे को जब सी कवर करने का है, बराबर, तो मैं एक बार इससे मतलब रबर से मिटा दूँगा, मतलब मैंने माइनस कर दिया बी इंटरसेक्शन सी, ओके। फिर आप इसको कवर करोगे तो ये एन सी हो गया। एक चीज़ अभी इसमें छूटी है, मैंने कहाँ छोड़ी वही देख रहा हूँ। हाँ हाँ, वो, वो माइनस हो जाएगा ना एक एक्स्ट्रा। क्यों माइनस होगा एक्स्ट्रा?
हाँ तो आप लोग समझे? पक्का? हाँ तो अपने एक बार A intersection B intersection C intersection C add करना पड़ेगा, क्योंकि वो एक्स्ट्रा माइनस कर चुके हैं। तो देखो इतना बड़ा फॉर्मूला क्या कर दिया हमने, लेकिन उसको बना ही डाला, याद करने की झंझट। लेकिन फिर से अगर आप एक ही फार्मूला बार बार यूज़ करो, सम्स करते जाओ, तो ये फार्मूला याद हो जाते हैं, बराबर। बहुत सिंपल है, ए बी सी सबको जोड़ना है, फिर ए बी का बी, ए सी का और बी, साइक्लिक ऑर्डर में चलने का, ए बी फिर ए सी और बी सी। साइक्लिक ऑर्डर नहीं मतलब हर एक की जोड़ी बननी चाहिए, एक ही बी के साथ, एक ही सी के साथ, बी की सी के साथ। वो इंटरसेक्शन माइनस करना है और सबका इंटरसेक्शन ऐड करना है। तो ये कौन है? ये वो लोग हैं जो कम से कम एक गेम देखते हैं, या तो वो फुटबॉल देखते हैं, या तो वो बास्केटबॉल देखते हैं, या तो वो हॉकी देखते हैं। और ये कौन है? ये वो जो तीनों गेम देखते हैं। और ये फुटबॉल और हॉकी, हॉकी और बास्केटबॉल, फुट, फिर जो बच गया, जो बाकी का बचा वो। <laughs> और ये तीनों जो, तो जो सम दिया था वो आप कर पाओगे यहाँ से। कोई रिवाइज नहीं, देख कॉन्फिडेंस में रहे। देखो वेन डायग्राम आना चाहिए, इंटरसेक्शन और यूनियन का मतलब आना चाहिए, और दिमाग चालू अवस्था में होना चाहिए। सवाल आए सामने तो फिर टूट पड़ो। दो सेट कंसीडर करो और एक you consider कर लो। ओके, तो ए नॉट इन, ये पहले फाइंड करो, ए कंपोनेंट। हाँ, तो ए में नहीं होना चाहिए, बाकी यू में होना चाहिए। तो फिर चार तक डिलीट कर दो, पाँच छः सात। फिर आप बी कंपोनेंट फाइंड करो, तो बी में नहीं होना चाहिए, यू में होना चाहिए। तो तीन चार पाँच को छोड़कर मतलब वन टू सिक्स सेवन। फिर आपने क्या करना है, A component, A complement intersection B complement, इन दोनों का इंटरसेक्शन, तो A complement intersection B complement, six और सेवन मिला, बराबर। अब इसका नंबर कितना है, तो इसमें दो एलिमेंट्स है, तो ये आ गया टू। लेफ्ट हैंड साइड, अब ऐसे राइट हैंड साइड कर। राइट हैंड साइड में क्या है? ए यूनियन बी, तो one two three four five, ये आया ए यूनियन बी। अब इसमें नंबर कितने हैं, मतलब एलिमेंट्स कितने हैं, तो पाँच है, तो N A union B equals to five. और यूनिवर्सल सेट में कितने एलिमेंट्स हैं, सात, तो सात माइनस पाँच बराबर दो, ये भी दो वो भी दो, तो बराबर है ये। बट इसमें याद क्या रखने का कि तुम जो हाईलाइट एरिया कर रहे हो वो ए में भी नहीं जाना चाहिए एंड बी में भी नहीं जाना चाहिए, तो आप सर्कल की बाउंड्री से बाहर ही रहोगे ना। और यहाँ पर आपको वो वाला एरिया जो ए में नहीं है वो चाहिए, या जो बी में नहीं है वो चाहिए। इसका मतलब आपको वो जो दो बनाया था ना वेन डायग्राम, वो याद करने का, फिर फिर दोनों वेन डायग्राम में देखने का कि अगर मैं यूनियन करूँगा तो क्या चीज़ मिलेगी। तो आपको ये सारा एरिया मिल जाएगा सिवाय ये इंटरसेक्शन को छोड़कर। तो पूरे यूनिवर्सल सेट में से इंटरसेक्शन वाला माइनस करना पड़ता है, ठीक है ना। तो ये सारे फॉर्मूलाज थे। और ऐसा नहीं बेटा कि सिर्फ यहीं पर लिमिट है, इतना ही फार्मूला है, एक फार्मूला मतलब जितने चाहो आप उतने बना सकते हो। जैसे एग्जाम्पल अब आपको बनाना है, मैं आपको तीन के लिए दूंगा, ए बी सी के लिए। जैसे हमने ये चीज़ फाइंड की, बराबर, अपने को उस उस फॉर्मूल उस क्वेश्चन में देखो और बहुत सारी चीज़ें ढूंढने की। How many watch all the three games, तो मतलब इसमें क्या ढूंढना है, देखो फुटबॉल के लिए अपने एफ रखते हैं, हॉकी के लिए एच रखते हैं और बास्केटबॉल के लिए बी रखते हैं। How many watch all the three games, तो ये चीज़ ढूंढनी है, नहीं ये नहीं ढूंढनी। How many watch all the three, हाँ इंटरसेक्शन लेना है, H F intersection H intersection B. और यहाँ पे how many watch exactly one of three games, ये क्वेश्चन जोरदार है, ये क्वेश्चन बहुत जोरदार है। एग्जैक्टली वन चाहिए तो आपको मतलब फुटबॉल देखने वाले तो चाहिए मगर हॉकी देखने वाले नहीं चाहिए, ना ही चाहिए बास्केटबॉल देखने वाले। और ऐसा कोई फॉर्मूला मैंने अभी तक आपको बताया बताया? आप ढूंढो अब, चलो।
कहने का मतलब आपको एक ऐसा फॉर्मूला डेवलप करना है कि elements that are present in A but not present in B and not present in C. Same to same वही कंसेप्ट है। पहले वेन डायग्राम बनाओ, फिर वहाँ से एरिया डिसाइड करो कि ये एरिया चाहिए। तो बच्चा लोग सबसे पहले आपने कहा कि भाई एल सेट ए में होना चाहिए, तो ये रहा मेरा सेट ए में होना चाहिए। लेकिन ये जब सेट ए में होना चाहिए वाला देखता हूँ तो उसमें कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा आ जाती है, है ना। ये सेट ए पूरा है, लेकिन इस सेट, ये जो सेट ए वो बी और सी को भी क्रॉस कर रहा है, लेकिन सी को पूरा क्रॉस नहीं कर रहा बेटा। तो ऐसा नहीं करना। कौन सा जितना पार्ट ओवरलैप हो रहा है सिर्फ उतना ही अपने माइनस करेंगे। तो आपने देखा कि सेट ए में होना चाहिए और बी और सी में नहीं होना चाहिए। पहले तो अपने चित्र समझो कि कहाँ कितना एरिया आएगा। सेट ए में होना चाहिए, यानी आपको ए की बाउंड्री क्रॉस करनी ही नहीं है, पहली बात। प्लस <clears throat> बी की बाउंड्री में एंटर नहीं करना, सी की बाउंड्री में भी एंटर नहीं करना। मतलब आपको ये रिक्वायर्ड एरिया है, ये वाला जो एरिया है ना, this is the required area, सिर्फ इतना ही चाहिए आपको। पर आप, आपके पास एन ए होता है, एन ए मतलब मैंने ये पूरा एरिया अभी एक बार गिन चुका हूँ। ये एन ए जब मैं लिखूँगा तो मैं, मैंने क्या किया, ये दोनों को इंक्लूड किया, लेकिन करना था नहीं करना था। तो मैं मा-, कौन से एरिया माइनस करूँगा, ए और बी का इंटरसेक्शन माइनस करूँगा। तो ए इंटरसेक्शन बी माइनस किया, लेकिन जैसे ही मैंने माइनस किया तो देखो अब ये इतना एरिया मैं कैसे माइनस करूँ, इतना एरिया तो कुछ होता ही नहीं है। तो मैं क्या करूँगा, एक बार गलती हो गई, ऐड कर लेता हूँ थोड़ा। क्या ऐड किया मैंने, तीनों का इंटरसेक्शन, तीनों का इंटरसेक्शन ऐड कर दिया। अब ऐड करने के बाद ये जो एरिया बचता है ये है ए इंटरसेक्शन सी, जिसे अब मैं माइनस कर लूँगा। ये एरिया माइनस करते ही आपको रिक्वायर्ड एरिया मिल जाता है। तो इसी को रीअरेंज कर दिया तो number of, uh, elements present in A, present in A intersection B, present in A intersection C plus N A intersection B intersection C.
तो अब इसमें पैटर्न ढूंढ लो, जिसमें आपको एलिमेंट्स चाहिए वो एन ए मौजूद होना चाहिए, एन ए रखना है आपको। फिर ए का इंटरसेक्शन बी के साथ, ए का इंटरसेक्शन सी के साथ माइनस करना है और प्लस करना है तीनों का इंटरसेक्शन। अब इसी तरह मान लो ऐसा पूछा हो, बी सॉरी ए में मौजूद हो पर ए में नहीं हो और सी में भी ना हो, तो क्या करोगे? एन बी माइनस बी का इंटरसेक्शन ए के साथ, यानी ए इंटरसेक्शन बी, बी का इंटरसेक्शन सी के साथ प्लस तीनों का इंटरसेक्शन ऐड कर देंगे। ये हटा दूँ ऐसा तो तो वो तो बताया नहीं था आगे। अरे सबसे पहले तो यही बताया, देख किसी एक पे तो वो अब मैंने कहा ना बहुत सारे फॉर्मूला बनेंगे, बनाओ जितने बनाने उतने बनाओ, अपने को क्या है। एक बार सी के लिए लिखा दूँ, बी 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 बी, हाँ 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 बराबर। तो थोड़ा टाइम कम है, बाकी के सारे फॉर्मूला बनाना, जो अपने सवाल शुरुआत में पूछा था उसका आंसर तो दे, नहीं तो मज़ा नहीं आएगा। चलो अब इसका आंसर करेंगे। अब यहाँ से आपको चीज़ों को अब सेट अपने एक बार सीख लिया पूरा कैसे करना है, लिखो अब। तो मैं इसको कहता हूँ N F, this is N F, this is N H, अलग कलर से लिखो, हाईलाइट हो। ये एन बी, ये क्या होगा बच्चों? एफ इंटरसेक्शन एन हम्म एच नहीं तो बास्केट वाला है, एफ इंटरसेक्शन एच।
अच्छा यहीं पे लिख देता हूँ, उसका नंबर आ गई। ये 285, ये 195, ये 115, ये 45, 70। और देखो ये क्या दिया है, अ, हॉकी प्लस बास्केटबॉल, तो यहीं यहाँ लिख देता हूँ कि N of H plus B, हाँ इंटरसेक्शन रहे, एंड है ना, एंड, हाँ हाँ हॉकी एंड बास्केटबॉल। 50 ऐसे हैं जो कुछ भी नहीं देखते, do not watch any of the three games, मतलब ये क्या है ना, वो लोग फुटबॉल ना वो लोग फुटबॉल देख रहे, ना वो लोग बास्केटबॉल देख रहे, ना वो हॉकी देख रहे हैं ना। Do not watch any of three games, देखो do not watch any of the three games, कोई भी गेम नहीं देख रहे वो, फुटबॉल भी नहीं देख रहे, बास्केटबॉल भी नहीं देख रहे और हॉकी भी नहीं देख रहे। तो ये एन हो गया, हो गया 50। बोलो कोई इसमें डाउट? तो इतना सारा डेटा गिवन है, देखो 1 2 3 4 5 6 7। ओके सुनो, मेरे को बताओ कि ये जो कुछ भी नहीं देख रहे हैं वो तीनों सर्कल के बाहर ही रहेंगे ना, बराबर, ये वो सर्कल के बाहर रहेंगे। पहला क्वेश्चन आप देखो क्या है, how many watch all the three games. तो एक ये चीज़ फाइंड करनी है, तो इसको फाइंड करने के लिए अपने एक फार्मूला लिख चुके हैं, डेवलप कर चुके हैं। तो वो फार्मूला पे अगर एक बार नज़र देखो, देख लो इंटरसेक्शन वाला फाइंड करना है, उसके लिए क्या-क्या चाहिए वो एक बार बत देखना। एक काम करते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं, हेलो नेक्स्ट पेज में ही लिख देते हैं। हाँ ऐड ऐड, यानी आपको सिर्फ इतना एरिया चाहिए। तो अपने वो फार्मूला की मदद ले लो ना, या तो चलो नहीं लेनी तो ऐसे देख लो।
सर जो हरे रंग के वही चाहिए।
हाँ वही चाहिए।
इंटरसेक्शन
Plus H B intersection plus F B intersection minus.
हम्म वो माइनस नहीं होगा ना ये। अरे बेटा ये देखो कुछ चीज़ें हैं ना यहाँ से हेल्प लेने की। देखो अपने ये चीज़ यहाँ पे बन, ऑलरेडी बना चुके हैं। हाँ तो देखो अपने पास ये तीनों डेटा है, बराबर, ये तीनों डेटा भी है। क्या चाहिए, चाहिए क्या, ये चाहिए रहेगा ना। यानी वो जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें देखो ये चीज़ नहीं दी उन लोगों ने, हमको ये चीज़ नहीं दी है कि फुटबॉल भी खेलते हो या बास्केटबॉल भी खेलते हो या, तो वो कैसे निकलेगा, वही तो, यानी इन तीनों का यूनियन कैसे निकलेगा। तो उसके लिए यहाँ देखो मैंने अभी अभी बताया तुमको कि F dash intersection B dash intersection H dash कहाँ एग्जिस्ट करेगा। ये वो लोग हैं जो कोई भी गेम नहीं देखते, इसका मतलब ये, ये जो है वो सर्कल के बाहर जाएगा, है ना। तो बाहर लोग कितने, बाहर लोग कितने, पचास। टोटल लोग कितने थे, टोटल यहाँ पे दिया हुआ है बेटा, कितने लोगों में ऑब्जर्वेशन चल रहा था, पाँच सौ। तो ये क्या है, एन यू है। तो पचास बाहर है, टोटल पाँच सौ है, तो सर्कल के अंदर अंदर कौन, साढ़े चार सौ। सर्कल के अंदर का सारा एरिया मतलब सर्कल के सारा अंदर का एरिया मतलब एन यूनियन ए यूनियन, अच्छा अब ए बी सी तो चल नहीं रहा, F union B union H equals to कैसे लाए, N U minus N F dash intersection. कोई भी नहीं देखता हो ना, ना फुटबॉल देखता हो, ना बास्केटबॉल देखता हो, ना हॉकी देखता हो। ये पाँच सौ लोग हैं जो सब मतलब टीवी देखते हैं, उसमें से पचास लोग कुछ भी नहीं देखते। इसका मतलब चार सौ पचास लोग ऐसे होंगे जो कोई ना कोई एक गेम देखते होंगे। तो हमने ये चीज़ फाइंड कर ली, बराबर। अब इसका एक फार्मूला आपने लिखे थे बाजू में, नेक्स्ट स्लाइड में, वो लिखो पूरा। N F U B U H कैसे ढूंढा था, N F plus N H plus N B minus N F intersection H minus N H intersection B minus N F intersection B plus तीनों का इंटरसेक्शन वैल्यूज़ रख दो। ये सारी वैल्यूज़ अपने को पता है, ये वाली फाइंड करनी है, कोई मुश्किल? रखो। 450 फुटबॉल देखने वाले लोग 285 बताते जाना लिखा हो तो। 195 कौन सा था हॉकी? 115 माइनस फुटबॉल और हॉकी दोनों देखते हो। फुटबॉल और हॉकी, ये रहा। सत्तर। माइनस फोर्टी फाइव और पचास। वो तो माइनस ही करना है, कौन पहले कौन बाद में, वो फ़र्क नहीं पड़ेगा। Plus N F U B U H U क्या इंटरसेक्शन। अब ये सारा टोटल करके मतलब इस साइड ले आओ 450 में से सब्ट्रैक्ट कर दो, ये मिल जाएगा, बस। 450 इक्वल्स टू 430 plus F intersection H intersection B. तो मुझे मिल गया जो तीनों गेम देखते हो ना, ऐसे बीस लोग हैं। देखो, है ना तगड़ा सवाल। ये सवाल को सॉल्व करने में कितना टाइम लगा? आपको कोई ज़्यादा देर नहीं लगेगी ये सवाल सॉल्व करने में। एक बार अपने को ये कंसेप्ट सारे पता हो तो आपने देखा कि सवाल में था क्या, अपने ने पहले ये फाइंड किया, फिर इसकी वैल्यू इसमें रख दी, ये फाइंड कर लिया, दो ही इक्वेशन। तो स्टार्टिंग से लेकर जितने भी फार्मूला हमने आज बनाए हैं, एक बार खुद से बनाओ और सम्स जो मैं दे रहा हूँ वो कैलकुलेट करो।